हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं fiverr par account kaise banaye और हम किस तरह से Fiverr पर फुल कंप्लीट अपना अकाउंट बना सकते हैं। आज हम इस वीडियो के अंदर इसी हम टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं। दोस्तों, हमने पिछले वीडियो में बताया था कि इंडेक्स वेब मास्टर टूल में अपनी वेबसाइट को कैसे ऐड कर सकते हैं। अगर वो वीडियो नहीं देखा है तो जाकर इस वीडियो को देख सकते हैं। दोस्तों, तो आज हम बात करने वाले हैं Fiverr पर अपना अकाउंट कैसे बनाया जाता है, Fiverr kya hai, किस तरह से फुल डिटेल में अपना अकाउंट बना सकते हैं। तो दोस्तों, इस, इस वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां जाकर आप अकाउंट बना सकते हैं। और वीडियो आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह दोस्तों, अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएं, क्योंकि इस तरह की वीडियो मैं आपके लिए हर रोज़ लेकर आता रहता हूं। तो दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और अपने कमेंट में बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं फटाफट आज की इस वीडियो को, Fiverr par account kaise बनाया जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सिंपल गूगल पर आना है और यहाँ पर सर्च करना है Fiverr dot com. Fiverr dot com यहाँ पर आकर सर्च बॉक्स में लिखना है Fiverr डॉट कॉम, लिखकर आपको सर्च कर देना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप, इसकी वेबसाइट खुल चुकी है। तो आपको सीधा साफ सबसे पहले साइन इन करना है। इसके पहले यहाँ पर लिखा हुआ है बेटर ए सेलर, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक कर देने के बाद में आपको राइट साइड में जॉइंट बटन दिख रहा होगा, तो जॉइंट बटन के ऊपर आपको सिंपल क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं चार ऑप्शंस आपको मिल रहे हैं आपको साइन अप करने के लिए। सबसे पहले फेसबुक से साइन अप कर सकते हैं और दूसरी गूगल से भी आप साइन अप कर सकते हैं, और अगर एप्पल का है आपको वर्जिन तो एप्पल से भी कर सकते हैं, अन्यथा नीचे आपको जीमेल से भी आप इसे कर सकते हैं साइन अप। तो हम सिंपल एक जीमेल से, हम अपनी जीमेल आईडी से साइन अप, साइन अप करेंगे। तो अपनी जो भी आईडी है उस जीमेल आईडी को यहाँ पर डाल के सबमिट करना है। जैसे ही हम अपनी वो जीमेल आईडी को यहाँ पर डालकर सबमिट करेंगे तो हमारे सामने एक दूसरा पेज खुलेगा, उसके अंदर हमें ये बताएगा कि आपको अपना यूज़र नेम सेलेक्ट करना है और पासवर्ड सेलेक्ट करना है। तो आप देख सकते हैं दूसरा पेज खुल चुका है, यहाँ पर लिखा है सोर्स ये यूज़र नेम, तो अपना यूज़र नेम सेलेक्ट करना है। आप देख सकते हैं अगर रेड आता है तो इसका मतलब है कि यूज़र नेम किसी ने लिया हुआ है। तो अपन को कोई अच्छा यूज़र नेम अपने नाम से रिलेटेड लिखना है जो दूसरे किसी ने नहीं लिया हो। जैसे ही आप यूज़र नेम सेलेक्ट करेंगे तो आगे आपको टिक ग्रीन कलर हो जाएगा, इसका मतलब है कि अपना यूज़र नेम एकदम सही है। उसके बाद में सोर्स ए पासवर्ड, तो आपको पासवर्ड सेलेक्ट करना है। पासवर्ड एकदम स्ट्रांग होना चाहिए, शब्दों में भी होना चाहिए और वर्ड में भी होना चाहिए, दोनों मिक्स में लगाकर आपको एक अच्छा स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बना देना है। उसके बाद में देख सकते हैं पासवर्ड सही है तो भी आपको ग्रीन टिक आ जाएगा। उसके बाद में आपको जॉइंट पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही हम जॉइंट के ऊपर क्लिक कर देंगे तो हमारा अकाउंट खुलकर तैयार हो जाएगा। तो हमारा अकाउंट खुलकर यहाँ पर तैयार हो चुका है, आप देख सकते हैं। इसके बाद आपको गो टू प्रोफाइल पर जाना है। जैसे ही प्रोफाइल पर जाएंगे तो यहाँ पर सबसे पहले प्रोफाइल पर डिलीट एडिट करना है और प्रोफाइल के ऊपर टैप करके अपन को कोई भी अपना एक इमेज, अच्छा इमेज यहाँ से ले लेना है। मैं कोई भी एक इमेज पहले से ही सेलेक्ट करके रखा हूँ क्योंकि मैंने पहले से आईडी बना के रखी है, इसलिए आपको दिखाता हूँ, सिर्फ समझाता हूँ कि इस तरह आपको अकाउंट आपको सेटअप कर देना है। तो मैंने जैसे ही अपना ये प्रोफाइल इमेज अपडेट किया, उसके बाद में नीचे हेडलाइन लिखी हुई है और इसके ऊपर अपना यूज़र नेम सेलेक्ट किया वो दिख रहा है, और इसके नीचे अपनी हेडलाइन, अपने काम से रिलेटेड हेडलाइन लिख सकते हैं चार पांच शब्दों की। तो आपको किसी भी क्लाइंट को पता चला कि हाँ ये बंदा इससे रिलेटेड काम करता है। उसके बाद में आपको अपडेट कर देना है आप, और नीचे देख सकते हैं आप, उसके नीचे आपको लिखा होगा फ्रॉम इंडिया, वो सब ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो जाता है। अभी यहाँ पर लिखा है डिस्क्रिप्शन, तो डिस्क्रिप्शन से के अंदर अपने रिलेटेड अपना नाम, आप क्या करते हैं और क्या क्या काम आप करते हैं, इससे रिलेटेड आपको यहाँ पर डेढ़ सौ दो सौ वर्ड्स में लिखनी है। उसके बाद में आपको सबमिट कर देना है। और नीचे आता है लैंग्वेज, तो आपको यहाँ पर लैंग्वेज सेलेक्ट कर देनी है।
सबसे पहले आपको एक English लैंग्वेज सेलेक्ट कर देनी है या फिर हिंदी भी कर सकते हैं, और फिर आपको वो किसी ऐड के ऊपर सेलेक्ट कर देना है। और अगर आप चाहे तो एक और लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे English. English सेलेक्ट करके आपको नीचे वाले ऑप्शंस में कन्वर्टेशन लिख देना है, कन्वर्सेशन का सिलेक्शन कर देना है। इसके बाद में ऐड के ऊपर क्लिक कर देना है। तो दोनों लैंग्वेज हमने सेलेक्ट कर दी। लैंग्वेज हमने सेलेक्ट दो लैंग्वेज कर सकते हैं, अगर आप चाहे तो ज़्यादा भी कर सकते हैं। दो लैंग्वेज काफ़ी है, इससे ज़्यादा सेलेक्ट नहीं करनी है। उसके बाद में लिंक अकाउंट, तो यहाँ पर फेसबुक लिंक अकाउंट कर सकते हैं और गूगल भी कर सकते हैं। हम गूगल को एक लिंक करके आपको दिखाएंगे कि किस तरह अकाउंट को लिंक किया जाता है। यानी लिंक करना भी ज़रूरी है। यहाँ पर कोई भी अकाउंट अपना है सोशल मीडिया पर, वो लिंक कर सकते हैं, इस अकाउंट से आप लिंक कर सकते हैं। तो देख सकते हैं हमने अपना अकाउंट लिंक किया है, जीमेल अकाउंट है वो हमारा आपने लिंक करके रखा है। तो उस तरह आपको भी अपना अकाउंट एक लिंक कर रखा है। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और वीडियो एंड तक ज़रूर देखें, और भी आगे वीडियो इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो ये आपको जो भी अकाउंट या पर लिंक करना चाहते हैं उसके ऊपर क्लिक करके आपको उसको सिंपल लिंक कर देना है। लिंक करने के लिए यहाँ पर आपको ओटीपी मांगेगा, तो आपको जिसमें भी आईडी है, जहाँ भी कनेक्ट है, वहाँ से आपको ओटीपी यहाँ पर सेलेक्ट कर देना है, ओटीपी डालना है, फिर जाके अपना अकाउंट यहाँ पर कनेक्ट होगा। तो दो तीन मिनट, एक, एक मिनट टाइम लगता है ओटीपी आने के अंदर। तो ओटीपी आ गया, हम सीधा यहाँ पर सबमिट करेंगे ओटीपी को। वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो आप देख सकते हैं हमने गूगल अकाउंट को लिंक किया हुआ है। आप चाहे तो कोई भी इसमें से अकाउंट लिंक कर सकते हैं, फेसबुक भी कर सकते हैं, ट्विटर भी कर सकते हैं। इसके बाद में हम ट्विटर भी यहाँ से कर सकते हैं। ट्विटर में भी आपको अगर अकाउंट है तो कर सकते हैं यहाँ से लिंक। ठीक है, मैं नहीं करना चाहता, एक अकाउंट मैंने लिंक किया है वो भी काफ़ी है। आप चाहें तो जैसे हमने जीमेल को यहाँ से लिंक किया है, इसी तरह आप भी यहाँ से ट्विटर को भी लिंक कर सकते हैं, फेसबुक को भी लिंक कर सकते हैं, अदर्स जो सोशल मीडिया है यहाँ पर फीचर उसको भी आप यहाँ से लिंक कर सकते हैं। ठीक है, तो ये तो हो गया लिंक अकाउंट कैसे किया जाता है। अब हम चलेंगे नेक्स्ट ऑप्शंस के ऊपर। यहाँ पर लिखा है स्किल्स, तो यहाँ पर स्किल्स यानी कौन सा कौन, कौन सी कौन सी स्किल है आपके पास वो ऐड करना है। Content writing, article writing, SEO writing, copy paste writing, इससे रिलेटेड आपको स्किल्स हैं वो आपको यहाँ पर ऐड कर देनी है। जैसे मेरी स्किल्स है आर्टिकल राइटिंग, आर्टिकल राइटिंग लिखूंगा और ऐड कर दूंगा। इसके नीचे कौन सी लेवल है तो एक्सपर्ट हैं, तो एक्सपर्ट के ऊपर ऐड कर दूंगा। इसी तरह एसईओ भी आपको यहाँ पर इससे जैसे और क्या करना आता है, एसईओ करना आता है आपको तो एसईओ भी ऐड कर देना है। Content writing, copy paste, website design, photo editing, इसी तरह की स्किल्स आपको यहाँ पर ऐड कर देनी है। मैं सिंपल एक दो स्किल्स है वो आपके सामने ऐड करके दिखा दूंगा, तभी ताकि आपको समझने में कोई परेशानी ना हो और आप अच्छी तरह से समझ सकें कि इस तरह के स्किल्स ऐड की जाती हैं। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर भी लेवल ऐड कर देनी है। ठीक है, तो दो स्किल्स हमने ऐड कर दी है ऑलरेडी। इसके बाद में एडुकेशन, आपने पढ़ाई कितनी की है वो यहाँ पर आपको यहाँ पर बताना है। सबसे पहले कौन से देश से हो, वो कौन से देश में आपने पढ़ाई की वो लिखना है। तो सिंपल हम इंडिया से हैं तो इंडिया सेलेक्ट करेंगे, तो इंडिया सेलेक्ट किया। इसके बाद में कौन सी कॉलेज है वो यहाँ पर आपको सेलेक्ट करनी है। जो भी आपकी कॉलेज है वो यहाँ पर आपको बतानी है यहाँ पर। उसके बाद में कौन सा कोर्स किया आपने, तो अगर इसमें से नहीं आता है तो आपको अदर्स कर देना है, यहाँ पर लिख देना है। जैसे बी कॉमर्स मैंने किया है तो बी कॉमर्स मैंने यहाँ पर ऐड कर दे दिया। और कौन से साल में आपको ये किया वो भी आपको बताना है। जैसे 2008 में मैंने ये पूरा किया। उसके बाद में ऐड के ऊपर क्लिक कर देना है। नीचे ऑप्शन है सर्टिफिकेट, तो अगर सर्टिफिकेट आपके पास है, इसका ऑनलाइन कोई सर्टिफिकेट है तो यहाँ पर इसे ऐड कर सकते हैं, अन्यथा कोई ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है दोस्तों, तो अभी हमने देख लिया कि कैसे, हम समझ लिया कि कैसे अकाउंट को बना सकते हैं। अभी अगले वीडियो में हम बात करेंगे गिग्स क्या है और गिग्स कैसे किया जाता है।
तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए जोश के साथ और नए टॉपिक के साथ, जिसमें बात करेंगे हम गिग्स क्या होता है और कैसे बनाया जाता है और इसमें क्या आगे काम किया जाता है। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।